हेलो जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel Shubham E classes में। तो देखिएगा, आपका आर्मी अग्निवीर का एग्जाम खत्म हुआ है और उसके ही तुरंत बाद अग्निवीर योजना के ही तहत ये नेवी एमआर और एसएसआर की भर्ती आ चुकी है। और वीडियोस के नीचे बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे, जो पुरानी वीडियोस हैं, कि सर नेवी की क्लासेस कब स्टार्ट कर रहे हैं, एमआर की क्लासेस कब स्टार्ट हो रही हैं। एक्चुअली क्या है ना कि आरपीएफ कांस्टेबल की भी भर्ती आई है, तो हमारी उसकी भी क्लासेस चल रही हैं ShubhaM E classes 2.0 पे, आरपीएफ और एसएससी जीडी की। तो मैं उसमें थोड़ा सा बिजी था और मैंने देखा कि भाई नेवी के बच्चे बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, है ना। और अपने आर्मी अग्निवीर वालों को तो मैं इतना कहूंगा, अगर वो अभी भी एग्जाम दे देंगे ना तो 70% से अधिक स्कोर वो इस टाइम में भी कर सकते हैं, इतना आसान पेपर है, है ना। तो इसकी क्लासेस स्टार्ट करेंगे आप सभी की डिमांड पर, है ना। मोस्टली हमारी जो क्लास है वो नेवी एमआर की रहने वाली है, जो टेंथ बेस पर रहेगी। एक छोटा सा मैं आपको ब्रीफ इंट्रो दे देता हूं, इसमें क्या क्या रहने वाला है, इसमें सिलेबस क्या आएगा और हमारी क्लासेस कब से रहेंगी, है ना। थोड़ा सा आपका समय लेंगे। तो देखिएगा, ये हम नेवी एमआर की बात कर रहे हैं, पहले 2024 में जो भी भर्ती आई है, अभी फॉर्म अप्लाई शुरू नहीं हुए हैं और सिर्फ आपको 15 ही दिन, दिन दिए जाएंगे फॉर्म अप्लाई करने के लिए। तो स्टार्टिंग में ही आपको फॉर्म अप्लाई कर देना है, कभी लास्ट में वेबसाइट बिजी हो जाए और आप लोगों का फॉर्म ही सबमिट ना हो पाए। देखो, 13 मई से भर्ती आने वाली है, 27 मई तक टोटल 15 दिन मिलेंगे आपको फॉर्म अप्लाई करने के लिए जी। क्वालिफिकेशन रहेगी ओनली टेंथ, किसी ने टेंथ पास की है और उसके ओवरऑल 50% मार्क्स हैं तो वो इसके लिए एलिजिबल है, अप्लाई कर सकता है। आर्मी अग्निवीर में क्या है, हाइट का थोड़ा पंगा होता था भाई, 170 सेंटीमीटर हाइट चाहिए, एक सौ उनहत्तर चाहिए, यहां पर सिर्फ एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट चाहिए भाई। अगर आपकी हाइट एक सौ सत्तावन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं जी, ठीक है ना। एज लिमिट देख लीजिएगा, 1 नवंबर 2003 से कोई पहले का ना हो और 3 अप्रैल 2007 से कोई बाद का ना हो, इनके बीच वाला जो व्यक्ति है वो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। अगर किसी की 1 नवंबर 2003 है वो भी अप्लाई कर सकता है, किसी की लास्ट एकदम 30 अप्रैल 2007 है वो भी अप्लाई कर सकता है। इतनी चीजें क्लियर हैं जी। आप ध्यान से समझिएगा, पहले मैं एमआर की बात कर रहा हूं। स्टेज 1 जो है वो आपका रिटन टेस्ट रहेगा और मैं फिर से बोल रहा हूं, जो आर्मी वाले हैं ना भाई, अप्लाई कर दीजिएगा, बिल्कुल भी सोचना नहीं है। पोस्टें मेरे ख्याल से इसमें कम रहती हैं, पर आपको सिर्फ एक पोस्ट के लिए जंग लड़नी है, सिर्फ एक पोस्ट चाहिए, अप्लाई कर दीजिएगा, अच्छा कंपटीशन देखने को मिलेगा इस बार, ठीक है ना। देखो स्टेज 1 जो है वो आपका रिटन टेस्ट रहेगा, सबसे पहले पेपर है जी, जिसमें दो सेक्शन रहेंगे एमआर में, सेक्शन ए और सेक्शन बी। सेक्शन ए में मैथ के 13 क्वेश्चन है और साइंस के 12 क्वेश्चन है। मैं कह रहा हूं कि इसमें साइंस आसान आएगी, जो इस बार आर्मी में खिचड़ी पकी है ना साइंस में, ऐसा साइंस का लेवल नहीं आएगा इसमें। और मैथ में ना कुछ एडवांस मैथ के टॉपिक थोड़े से ऐड है, 50% अरिथमेटिक है और 50% एडवांस मैथ आएगा। बाकी जीके जो है वो बिल्कुल ही आसान लेवल आ रही है, इन्होंने सिलेबस भी दिया है, मैं सिलेबस भी दिखाऊंगा आपको। सिर्फ आपको 30 मिनट का पेपर रहेगा, ओनली 30 मिनट्स, राइट। एक क्वेश्चन एक मार्क्स का रहेगा और नेगेटिव भी है इसके अंदर 0.25, ये आपको ध्यान रखना है जी। टोटल 50 क्वेश्चन रहेंगे। नेवी एमआर की बात करें, समझ लो कि बिल्कुल आपके अग्निवीर का ही सिलेबस है जी, इसमें रीजनिंग नहीं है, जीके के 25 क्वेश्चन रहेंगे जी। अब देखिएगा हल्के से सिलेबस की बात कर ली, ये आपका एमआर का सिलेबस है, इंग्लिश में है, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं हिंदी में भी लिख कर लाया हूं तो मैं हिंदी में डिस्क्राइब कर दूंगा। क्लासेस हमारी हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में रहेंगी, उसकी टेंशन मत लीजिएगा। देखो जी, सबसे पहले मैं बात करूंगा जो आपका जियोग्राफी का सिलेबस है ना, वो देख लो क्या दे रखा है। मिट्टी से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। अरे लाल मिट्टी कहाँ पाई जाती है, काली मिट्टी, कपास किसी मिट्टी में उगता है, काली मिट्टी को क्या कहते हैं, है ना, लेटराइट मिट्टी, दोमट मिट्टी, ये सारी मिट्टी से रिलेटेड प्रश्न आते हैं। इसके अलावा नदियां, देखो नदियों वाला टॉपिक बहुत बड़ा है। कहने को तो नदियां हैं, भारत की विश्व की सारी नदियों से प्रश्न बन सकते हैं, बहुत बड़ा टॉपिक है ये, राइट। पर्वतें वाला टॉपिक, भारत के प्रमुख पर्वत, विश्व के प्रमुख पर्वत हो गए, अरावली की सबसे ऊंची चोटी भाई माउंट एवरेस्ट, ये सारा पूछ सकता है। बंदरगाह से बहुत सारे प्रश्न बनेंगे और बहुत बढ़िया है, छोटा सा टॉपिक है। अंतर्देशीय और बंदरगाह, आप देखो मेरी बात, यहां पर ज्योग्राफी के आपको इतने टॉपिक दिख रहे हैं, पर मैं क्या कहूंगा ना, थोड़ा सा एडवांस भी चलिएगा, जरूरी नहीं है कि इन्हीं में से आएगा, सारे रट के जाएंगे। थोड़ा सा ये तो एक ब्रीफ इंट्रो होता है वेबसाइट पर, राइट, थोड़ा सा सिलेबस और हल्का सा एक्स्ट्रा भी रहता है। अब देखो आगे, यहां पर देखो इतिहास की बात करेंगे ना, इसमें इतिहास और स्टैटिक जीके मिक्स है जी, इतिहास और स्टैटिक जीके के मिक्स क्वेश्चन है। जैसे कि संस्कृति और धर्म, ये स्टैटिक जीके का भी टॉपिक बन जाता है। स्वतंत्रता आंदोलन आधुनिक इतिहास से प्रश्न है जी, है ना। इसके अलावा भारत के बारे में महत्वपूर्ण पता होना चाहिए, भारत कौन से अक्षांश में है, भारत में क्या क्या है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज, भारत की विरासत, देखो कला कौन से राज्य की कौन सी कला है, है ना, लावणी किस राज्य की लोक कला शैली है, लोक नृत्य भी है, मधुबनी कहाँ की लोक कला शैली है जी, है ना, पटचित्र कहाँ की लोक कला शैली है, पैठणी कहाँ की साड़ी है, ये कलाएं हैं। इसके अलावा नृत्य से तो भाई प्रश्न बनेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है जी। रक्षा, युद्ध और पड़ोसी देश, पड़ोसी देश से तो इसमें ना काफी प्रश्न बनते हैं, आर्मी में तो बहुत कम आता है। भारत की कितनी सीमाएं बांग्लादेश से सटी हैं, बांग्लादेश की बड़ी नदी, बांग्लादेश के प्रधानमंत्री, बांग्लादेश के राष्ट्रपति, ऐसे ऐसे प्रश्न बहुत सारे बनते हैं, ध्यान रखिएगा। पुरस्कार और सम्मान करंट अफेयर में भी आ सकता है, जनरली भी आ सकता है, ठीक है ना। पुस्तकें और उनके लेखक, मैं कह रहा हूं मैं आपको ना इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको मैं टॉप 50 से 70 क्वेश्चंस दे दूंगा ना पुस्तकों के, तो उसमें सारी कवर हो जाएंगी, बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं। आप देखिएगा आगे, प्रमुख खोजें, ये ना विज्ञान का नहीं है प्रमुख खोजें, कभी सोचो कि खोज और आविष्कार है, अरे हड़प्पा की खुदाई कब हुई है, इन सब की खोज कब हुई है, बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं यहाँ से। और रोग और पोषण, ये आपका सामान्य विज्ञान का हो जाएगा, जो कि इसी में दे रखा था। अब करंट अफेयर भी दे रखा है, ये मत सोचना करंट अफेयर नहीं है, आप सिलेबस पढ़ोगे तो उसमें करंट अफेयर का सेक्शन है, है ना। मैं एक बार हल्का सा आपको दिखा दूं, कभी आपको विश्वास ना हो, थोड़ा सा समय दीजिएगा और मैं बताऊंगा क्लासेस कब से स्टार्ट होंगी, कैसे आपकी तैयारी करानी है। देखो यहां पर आपको दिखाई देगा current affairs, language, capital, current common names, ये सिलेबस आपको गूगल पे भी मिल जाएगा। अगर आप गूगल पर भी लिख देंगे ना कि नेवी एमआर फुल सिलेबस तो भी आ जाएगी ओरिजिनल फोटो। करंट अफेयर में भाषाएं, राइट, प्रमुख देशों की राजधानियां और मुद्राएं। आप बोलोगे सर ये करंट अफेयर का टॉपिक थोड़ी है, पर इसने करंट अफेयर में क्यों डाला है? मान लो कि प्रधानमंत्री किसी देश की विजिट पे गए, उस देश की राजधानी पूछ लेगा, है ना। मतलब कि जो ऐसे देश जो चर्चा में रहते हैं उनकी राजधानियां, उनकी मुद्राएं पता होनी चाहिए जी, ठीक है जी। इसके अलावा देखो ये क्या है पूर्ण रूप, अभी हाल ही में मान लो करंट अफेयर्स में ही कोई योजना लॉन्च की हो या कोई ऐसा फुल फॉर्म का प्रयोग किया हो, फुल फॉर्म है ये फुल फॉर्म पूछ सकता है, प्रमुख व्यक्ति के बारे में पूछ सकता है। इसके अलावा देखो वर्तमान में कौन क्या है ये भी आ सकता है टॉपिक, ऐसी बात नहीं है कि नहीं आएगा, यही लिखा यही आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। मैं आज ही बोल रहा हूं कि ये टॉपिक भी आ सकता है आपके करंट अफेयर्स में। मैं कह रहा हूं कि करंट अफेयर में आपका युद्ध अभ्यास वाला टॉपिक भी आ सकता है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो अपनी तरफ से पूरी तैयारी करिएगा, कभी यही पांच छह टॉपिक करके चले जाओ तो सारे कर लेंगे, इतना ध्यान रखना, ठीक है ना। मंत्रिमंडल से प्रश्न भी बन सकता है, मतलब बहुत ज्यादा हार्ड नहीं, पर जो जरूरी है वो तो आपको करना ही है। जैसे क्लासेस स्टार्ट होंगी मैं सारा बताऊंगा डीपली आपको। देखो राष्ट्रीय से क्या क्या आ सकता है, राष्ट्रीय पशु, खेल, फूल, गान, गीत, ध्वज, स्मारक, सिर्फ भारत का ही नहीं है, ठीक है ना। आपसे पूछ लेगा भाई न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है, है ना, न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय चिन्ह कौन सा है, पाकिस्तान का चिरकुट, पाकिस्तान का राष्ट्रीय चिन्ह कौन सा है, ये सारे प्रश्न बन सकते हैं। ऐसे ही खेल वाला टॉपिक भी आपको पता होना चाहिए, कौन कौन सी चैंपियनशिप होती है भाई, ठीक है ना, कौन सी खेल का कौन विजेता है। इसके अलावा प्रयुक्त शब्द है ना, जैसे पूछ लेगा टी शब्द किस खेल से है, आप कहोगे गोल्फ से है, राइडर कप गोल्फ से है, ऐसे शब्द बहुत सारे हैं। ट्रॉफियां हैं और खिलाड़ियों की संख्या है जी, है ना, फुटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं, वॉलीबॉल में कितने होते हैं, इस टाइप से प्रश्न रहेंगे, ठीक है। तो ये जीके का इतना ही सा सेशन है, पर इसमें और भी चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता दूंगा। नेशनल पार्क इसमें रह गया है, पर मैंने देखा है नेवी के previous year paper में नेशनल पार्क से प्रश्न बने थे, ठीक है ना। और भी बहुत सारी चीजें हैं। वो भारत में प्रथम, ये टॉपिक इन्होंने सिलेबस में नहीं दिया है, परंतु ये सिलेबस में ये क्वेश्चन पेपर में आए थे प्रीवियस ईयर में, याद रखिएगा। अब साइंस से देखो, साइंस बिल्कुल आसान है, मैं कह रहा हूं आप आज भी साइंस में एक भी प्रश्न गलत नहीं करोगे। ये पदार्थ की प्रकृति कैसी होती है भाई, पदार्थ की प्रकृति, ठीक है ना, ये बल और गुरुत्वाकर्षण से प्रश्न आ सकता है। न्यूटन की गति के नियम, कार्य, ऊर्जा और शक्ति, न्यूटन की गति से क्या है, पहला दूसरा तीन ही तो नियम है, ठीक है, उनके उदाहरण आपको पढ़ने होंगे, बस सिंपल सा है। कार्य, ऊर्जा और शक्ति, विज्ञान के माप और मापांक, ध्वनि और तरंग और प्रमाणिक संरचना जी। अब मेन क्या है देखो, गर्मी और तापमान, धातु और अधातु मोस्ट इंपोर्टेंट है, थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है। कार्बन और उसके रासायनिक यौगिक भी अच्छा टॉपिक है, थोड़ा बड़ा है। ब्रह्मांड वैसे जियोग्राफी में होना चाहिए था, परंतु ये साइंस के सेक्शन में डाला हुआ है। इसमें आपको ग्रहों के बारे में पता होना चाहिए जी, उपग्रह किस ग्रह के कौन से उपग्रह हैं, है ना, ये सूर्य और पृथ्वी, इनके बारे में पता होना चाहिए। बिजली और उसके अनुप्रयोग क्या क्या है ये भी पता होना चाहिए जी। अब है यहाँ पे मैथ की बारी। अब मैथ में थोड़ा सा चेंजेस है आर्मी के मुकाबले। देखो 50% जो है इसमें एडवांस है, ठीक है नहीं, और 50% जो है वो अरिथमेटिक है जी इसके अंदर। जैसे गणितीय सरलीकरण, मैथमेटिक्स सिंप्लीफिकेशन है, ये तो सिंपल सा टॉपिक है, ये तो आता है। अनुपात समानुपात ये भी मुझे लगता है सभी को आता होगा। साधारण क्षेत्रमिति मेंसुरेशन है, ये भी आता, आता ही होगा भाई। ज्योमेट्री आपको करवानी पड़ेगी, ठीक है जी, और मतलब बस दसवीं लेवल तक ही करवाएंगे, कोई डीपली नहीं, एक रूल समझा देंगे और कौन कौन से दो दो तीन तीन क्वेश्चन बनते हैं वो बता दिए जाएंगे।
माध्य, बहुलक और औसत, मीन, मीडियन, मोड, बढ़िया प्रश्न बनते हैं, ये टॉपिक आपको पूरा करवाया जाएगा, टेंशन मत लीजिएगा, है ना। बीजीएस, ये अलजेब्रा से प्रश्न बन सकते हैं, अलजेब्रा से ये भी क्वेश्चन आता है, x plus one upon x बराबर दो, ये मैंने आपको एक बार करवाया भी था इस टाइप से। और भी बहुत सारी अलजेब्रा की है, देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये जितने ऐसे फॉर्मूले होते हैं ये सारे अलजेब्रा वाले होते हैं जी। अगला प्रश्न देखिएगा, ये टॉपिक जो है वो है क्या, युगपत समीकरण, ब्याज, सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट, राइट, लाभ और हानि, परसेंटेज, कार्य और समय, गति और दूरी, रैखिक समीकरण, लीनियर इक्वेशन, ये आपको करवाया नहीं है, ये करवाना पड़ेगा। बहुपद, पॉलिनेशन भी करवाना पड़ेगा, और ट्रिग्नोमेट्री से तो बहुत सरल प्रश्न बनेंगे, बहुत ही सरल एमआर में, ठीक है, फॉर्मूले पर ही बेस्ड प्रश्न आ जाएंगे जी। तो ये था आपका एमआर का सिलेबस। बताइएगा जरूर, कल या परसों से क्लासेस स्टार्ट करेंगे। क्लासेस की टाइमिंग की अगर आप लोग बात करोगे कि सर टाइमिंग क्या रहेगी, अभी तो सुबेरे 10 बजे आपकी ये क्लास रहेगी, ध्यान रखिएगा। सुबेरे 10 बजे आपकी जीके और जीएस का मॉक टेस्ट स्टार्ट होने जा रहा है भाई। जीके और जीएस का कल से ही आपका मॉक टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा, सुबेरे 10 बजे तैयार रहिएगा, राइट। अब देखो स्टेज टू में क्या है, फिजिकल है, फिजिकल एफिशिएंसी की बात करेंगे। 1600 मीटर की रनिंग है मेल की, 6 मिनट 30 सेकंड में करनी है, फीमेल को 8 मिनट में करनी है जी, राइट। इसके अलावा जो है क्या, उठक बैठक जो है हम 20 करने हैं आपको, मेल को और फीमेल को 15 करने हैं, मेल और फीमेल दोनों को अप्लाई करना है ये फॉर्म, ठीक है ना। देखो वो कहता है ना कि अपनी किस्मत को कभी भी हल्के में नहीं लेना चाहिए, कभी-कभी गुच्छे की आखिरी चाबी भी ताला खोल देती है। बस इतना याद रखना, किस्मत कब कहां पर उठ के बैठेगी आपको पता नहीं है। पुशअप्स, कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट थोड़ी लगाना है इसमें, जो आपने पढ़ा है उसको रिवीजन मोड पे लेना है और मैथ के थोड़े से टॉपिक पढ़ने हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। पुशअप्स 15 लगाने हैं मेल को, फीमेल को लगाने हैं 10। और देखो ये नी सिटअप्स जो है ना वो 15 मेल के हैं और फीमेल को 10 लगाने हैं। जब आप इतना प्रोसेस कर लेंगे तो एक इंटरली ऑफलाइन एग्जाम होता है, वो भी इसी लेवल पर होगा, पर यहाँ पर पहुंचने से पहले आपको ये क्लियर करना पड़ेगा। फिर मेडिकल है, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है और फिर फाइनलिस्ट लगती है, राइट। अब देखो हल्का सा SSR के बारे में बता दूं, मैं SSR की क्लासेस नहीं लगा पाऊंगा, ठीक है ना, क्योंकि इसमें ना ट्वेल्थ में मांगा हुआ है मैथ और फिजिक्स, और अपने पर ट्वेल्थ में ये सब नहीं था, तो ये मेरा सब्जेक्ट नहीं है। जीके में आपको पूरा सहयोग मिल सकता है, मैथ में पूरा सहयोग मिल सकता है, ठीक है जी। साइंस भी कुछ हद तक आपको मिल जाएगी, पर फिर भी इसमें ना ट्वेल्थ बेस का सिलेबस आता है। फॉर्म अप्लाई बिल्कुल सेम है। सिलेबस क्या है, ट्वेल्थ में मैथ और फिजिक्स होने चाहिए, 50% मार्क्स होने चाहिए जी। एज लिमिट क्या है, 1 नवंबर 2003 से 30 अप्रैल 2007, बिल्कुल सेम है जी। अब देखो हाइट भी एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर है गर्ल्स की और बॉयज की, बिल्कुल सेम है, दोनों ही अप्लाई कर सकती हैं जी। अब देखो इसमें रिटन टेस्ट में क्या चेंजेस है, इसमें मैथ के 25 क्वेश्चन है जी, मैथ की भी आपको हेल्प मिल जाएगी अपने इसी चैनल से। इंग्लिश के 25 क्वेश्चन है, इंग्लिश के लिए कौन सी बुक लेनी है आज ही लिख लो भाई, ठीक है, नहीं तो बीच में पूछोगे SSR के लिए कौन सी बुक चाहिए।
इंग्लिश के लिए ना आपको बस केडी कैंपस वॉल्यूम वन से बाहर नहीं जाना है। KD campus volume one Neetu ma'am की बुक है, एसएससी की बुक है, परंतु ये बिल्कुल बेसिकली क्लियर है, इससे बाहर मत जाइएगा, इंग्लिश इससे बाहर जाएगी नहीं आपकी। प्रीवियस ईयर भी करते रहिएगा। जीके की आपको हमारे चैनल पे हेल्प मिल जाएगी एसएसआर और एमआर दोनों के लिए। साइंस जो है वो 25 क्वेश्चन आएंगे साइंस के, इसमें टोटल 100 क्वेश्चन होंगे, एक घंटे का इसके अंदर समय है आपके पास। एक क्वेश्चन एक नंबर का है, 0.25 नेगेटिव रहेगी जी। क्लियर है चीजें? अब ये इसका सिलेबस है, आप चाहो तो फोटो लीजिएगा, सिलेबस थोड़ा सा वास्ट है इसका, है ना। और इसके अलावा क्या है, बाकी स्टेज टू में बिल्कुल सेम टू सेम है, कुछ भी चेंजेस नहीं है, बाकी आगे प्रोसेस आपका सेम रहेगा, कोई भी चेंजेस नहीं है जी। तो कहने का अर्थ यह है कि आपकी जो है एमआर की क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं, एसएसआर वाले भी जीके और जीएस देख सकते हैं जी, मैथ देख सकते हैं, ठीक है ना। उम्मीद करूंगा सेशन आप सभी को पसंद जरूर आएगा। सुबेरे दस बजे कल सभी तैयार रहेंगे नेवी एमआर की क्लास के लिए। पहला मॉक टेस्ट जीके और साइंस का लेकर आ रहा हूं, सभी को सुबेरे दस बजे तैयार रहना है। चीजें क्लियर है ना? कमेंट करके जरूर बताइएगा कि सर हम भी तैयारी कर रहे हैं, ताकि मेरे अंदर भी और जोश आए आपको देखकर कि आप लोग एमआर की तैयारी कर रहे हैं नेवी की और एसएसआर की तैयारी कर रहे हैं, हम उसी जोश जुनून से दोबारा से क्लासेस स्टार्ट कर सकें। रही बात जो आरपीएफ वाले हैं ना, आरपीएफ कांस्टेबल वाले हो जाएंगे या फिर एसएससी जीडी है जी, ठीक है ना, जो 2024 की तैयारी कर रहे हैं। हमारा दूसरा चैनल है ShubhaM E classes 2.0, इस पे जो क्लास है वो रात को आठ बजे चलती है, आप लोग इस पे भी क्लास को ज्वाइन कर लीजिएगा, कोई दिक्कत तो नहीं है ना, सभी का क्लियर है। तो मिलते हैं अपनी क्लासेस में, अपना ख्याल रखिएगा। बस आपको थोड़ा सा मैथ में जो एक्स्ट्रा टॉपिक है ना छह से सात, उन पे फोकस करना है। जीके साइंस तो आपकी कवर वैसे भी है और वैसे भी हो जाएगी दोबारा से, ठीक है जी। फॉर्म जरूर भरिएगा, साढ़े पाँच सौ रुपए के आसपास फीस है, किसी भी कैटेगरी से हैं आप, गर्ल्स हैं, फीमेल हैं, बॉयज हैं, साढ़े पाँच सौ रुपए फीस रहेगी इसकी, ठीक है। फॉर्म भर दीजिएगा जाके, जैसे निकलेंगे स्टार्टिंग में भरना शुरू कर देंगे, अपने डॉक्यूमेंट रेडी रखिएगा। चलिए मिलते हैं सभी को, जय हिंद, जय भारत।